बिग बॉस सीजन 16 में आए दिन कोई ना कोई झगड़ा और हंगामा देखने को मिल रहा है। 4 हफ्ते बाद ही सही, लेकिन कंटेस्टेंट्स ने गेम खेलने में रफ्तार दिखानी शुरू कर दी है। लेकिन शालीन भनोट अपने चिकन में ही उलझे हुए हैं। शालीन भनोट को अक्सर ही बिग बॉस से चिकन की डिमांड करते हुए देखा गया है और ये कहते हुए वो नजर आए हैं कि उन्हें चिकन चाहिए क्योंकि प्रोटीन की जरूरत है। इसे लेकर एक बार तो बिग बॉस ने शालीन भनोट को लताड़ भी लगा दी थी, पर ऐसा लगता है कि शालीन और उनका चिकन का रोना कभी खत्म नहीं होने वाला है। दरअसल आने वाले एपिसोड का प्रोमो वीडियो मेकर्स ने सोशल मीडिया पर शेयर किया है, जिसमें शालीन भनोट एक बार फिर से बिग बॉस से बार बार उनके चिकन भेजे जाने की डिमांड करते हुए नजर आते हैं, जिस पर बिग बॉस से उन्हें एक बार फिर फटकार पड़ेगी। बिग बॉस शालीन को कोई चिकन भेजने से मना कर देते हैं। बाद में archana gautam भी शालीन भनोट की चिकन की डिमांड पर गुस्सा जाहिर करती हैं। प्रोमो में शालीन भनोट बिग बॉस से चिकन की डिमांड करते हुए नजर आ रहे हैं। वो बार बार बिग बॉस से इस बारे में बोलते हैं। टीना भी कहती हैं कि बिग बॉस इसका चिकन भेज दो, मैं तीसरी बार बोल रही हूँ। ये देख बिग बॉस शालीन को कन्फेशन रूम में बुलाते हैं और खूब सुनाते हैं। वो शालीन से कहते हैं कि आपने अपनी ये प्रॉब्लम पहली बार बताई है क्या? बस अब बहुत हुआ, आपको भूखा रखने की हमारी कोई भी मंशा नहीं है। इस हफ्ते का गुजारा हो जाए उतना चिकन भेजा गया है। archana gautam भी शालीन पर बौखला जाती हैं और शालीन से कहती हैं, अपने टीवी सीरियल्स करते क्यों आए तुम यहाँ पे, नहीं है ज़रूरत यहाँ ऐसे लोगों की, इससे पहले घर भेजो भैया, ये क्या ऐसे कर रहा है। archana gautam भी शालीन पर बौखला जाते हैं और शालीन से कहती हैं, अपने टीवी सीरियल करते क्यों आए तुम यहाँ पे, नहीं है ज़रूरत यहाँ ऐसे लोगों की, इसे पहले घर भेजो यार, ये क्या ऐसे कर रहा है जैसे बिग बॉस के घर में खाना नहीं मिलता। इसमें मैं बिग बॉस की गलती मानती हूँ, मार्केट में इतने सारे एक्टर्स थे, उन्हें लाते, यहाँ खाना खाने आए हैं क्या। उधर शालीन चिकन को लेकर कन्फेशन रूम में बिग बॉस से ही भिड़ जाते हैं। बिग बॉस शालीन को समझाते रहते हैं, लेकिन शालीन अपना चिकन का राग गाते रहते हैं। इस पर बिग बॉस कहते हैं, फिर से रिपीट करूंगा, अलग से रोज चिकन नहीं आएगा। शालीन चिकन को लेकर बिग बॉस से तो भिड़ गए, लेकिन अब देखना ये होगा कि वीकेंड के वार में सलमान खान इस पर किस तरह रिएक्ट करते हैं। क्या शालीन को फटकार लगेगी? फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।